वाइट स्पोट, विटिलेगो, लियोकोडर्मा, सफेद दाग, यह सारी एक ही चीज़े हैं, जादे तर लोग पूछते हैं, सर होमेपैथी में ठीक होता है, सर इसमें अप्रोच क्या होती है, कितना टाइम लगता है, पूरी दर से ठीक हो जाएगा, डेर सारे से सवाल जवा आएगी, जो भी लोग जादे तर लोग देते नहीं है, ठीक है, तो वो हम आई बटन में क्लिक कर देंगे, और जो फोटो जाएंगे, उसको हम डिस्क्रिप्शन बाक्स में डालते चले जाएंगे, आने वाले फ्यूचर में, ठीक है, तो सुरू करते हैं कि लियोकोडर्मा में होमेपेथी का क्या रोल है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो जरूर करिए, और यदि वीडियोज बसंद हो रहा हैं, तो लाइक करिए, और बाकी लोगों को सेर करिए, लियोकोडर्मा जो है, वो ओर्टो-इम््यून डिसॉडर है और या फिर यह कह cleansed disorder है, यानि हमारी इसकन का जो कलर है, यह मिलेनिन की वज़़े से होता है, और किसी वज़े से यह मिलेनिन हमारी स्किन से डिस्ट्रॉय होने लगे तो हमारी स्किन का कलर सफेद हो जाएगा सबसे ज़रूरी चीज तो यह जानना है कब नहीं सही करना चाहिए लिउकोडर्मा पूरी बॉड़ी का 30% हो जाता उसको छोड़ दीजिए आप नहीं सही होता है मैं अपना experience बता रहा हूं बाके लों का हमें नहीं मालूम ठीक उसको ऐसी एलोपैथिक डॉक्टर को refer कर दीजिए बाकी बॉड़ी का deep pigmentation करके कमस्कम सरीर को एक जैसा तो बना दे यह इसको फूमपैथी का नहीं होता है mostly cases में दूसरी चीज लिउकोडर्मा का जादे त पूरी तरह से ठीक हो जाएगी यह कोई नहीं बता सकता है कुछ cases में होती हो कि अब हुमपैथी के बात करते हैं हुमपैथी के प्रोच में यह कौजेशन अफ डिजीज मिल जा है कि लिउकोडर्मा सुरू कहां से हुआ है जैसे एक एक बच्ची का हमने treatment किया था ठीक है औ उसको जो कि उसके घर में कभी आग लग गई थी ठीक है जिसकी वज़े से एक छोटा सा साइट डेवलप हुआ था तो हमें लगा कि हो सकता है वो बर्न की वज़े से हुआ हो लेकिन नहीं छे साथ मेने treatment के बाद जब कोई response नहीं आए तो फिर जब मैंने case history तो मालूम चला अभी 6 साल हो गए 6 साल में उसको दुबारा वो repeat नहीं हुआ आगे यदि कभी होता तो देखा जाएगा लियोकोडर्मा यदि किसी को है और यदि वो lady है तो अपने बच्चे में वो continue नहों चाहिए बच्चे में होने के chances नहों उसके लिए sequence में उसको antisyphletic, antipsychotic और after then psoric medicine पर डाल के तब उसे छोड़ा जाता है pregnancy period में सबसे अच्छा time होता है कि हम उस consequence को आगे नहीं जाने दें यह जादे दर लोगों को मालूम नहीं है तो जो होमेपैथिक अप्रोच होती है वह constitutional approach होती है causation of the disease मालूम चल जा है so far so good यदि causation of disease नहीं मिलता है तो मरीज की complete symptomatology ली जाती है mental general, physical general, particular general इसके विहाब पे हम लोगों से proceed on करते हैं जरूरी चीज क्या है सही होता भी है कि नहीं बहुत patience रखना पड़ता है यदि patience नहीं हो तो कभी भी होमपैथिक हिलाज मत लिएगा कुछ लोग बोलते हैं होमपैथि बढ़ाती फिर घटाती है असन नहीं है होमपैथिक एग्रवेशन माइनर होते हैं वो समझ में भी नहीं आता है जल्दी तो होमपैथिक बढ़ाती नहीं है यदि हमारा treatment गलत है तो surely बढ़ाएगी तो होमपैथिक ट् इतनी जाते दवा दी जाए तो यह डॉक्टर को कभी नहीं समझ में आगा जिसा मैं polypharmacy करता हूं या patent दिया जाए तो वो कभी सहीं नहीं होता है patent दवाईओं से होमपैथि में लिवकोडर्मा सैटल हो सकता है ठीक हो जाए ऐसा एकदम संभव नहीं है कोई किसी के साथ magic ह हो जाए nwork डेंशन नौर्मली ऐसा नहीं होता है तो जरूरी के आगा इस बात की है कि हम नहीं कर पा रहे हैं तो हम od art करते हैं इतने ठीक नहीं कर पार तो अदिक नहीं कर तो यह यह होना चूजओं लोग नहीं करता है ऐसा जो कि गलत है है ठीक है कुए कि अलोपाथी में भी एक चेन बनी हुई है lower center, middle center, upper center, higher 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 सब्षज करने हम इसा होना चाहिए हम नहीं सही कर पारे है, आज की data में भी करता हूँ यहाँ मुझ कोई case नहीं है, मैं अपने senior Dr.刚才 हफस निगा जोड़ी को जन्म की हमें home escort कर देता हूँ उनका experience हमसे ज़्यादे अच्छा इस बारे में कई बार वो approach of the treatment बता देते हैं इस तरीगे से follow कर लेना ठीक हो जाएगा लेकिन patience बहुत जरूरी है ठीक है रही पात लगाने वाली दमाईयों का लगाने वाली दमाईयां होमेपेथी में भी दी जाती है लेकिन रियली वास्तों में उससे cure हो जाया ऐसा नहीं होता है cure वो internet medicine सही होता है यदि आप हमसे frankly पूछना चाहेंगे कि कितने percent cases में सही होता है तो केवल 25 to 30 percent cases में सही होता है आगे चलके हो सकता है मेरा experience और अच्छा हो तो मैं 50 percent cases में सही कर लो लेकिन बस इतना ही present time में मेरा experience है कि 25 to 30 percent cases में ये ठीक होते है बाकी कि मैं management mode में चलता रहता है ठीक है आगे चलके रही बात जिसमाली किसी को हमने precautions बता है इसमें बहुत strict precautions होते है animal protein में मना करवा देता हूँ अब हम जद देखने तो नहीं जाएंगे ना मरीज animal protein ले रहा के नहीं ले रहा so that's why जरूरी ये है कि जो patient है वो ख़श्क खुद इस बात को समझे कि यदि doctor किसी चीज को avoid करने के लिए बोला that is very important thing हमने ठीक करके normal condition में तो दे दिया लेकिन फिर यदि वो autoimmune disorder trigger होगा नया site involved करेगा so these are the basic things बिमारी के बारे में वाइड स्पॉट के बारे में जाल इको डर्मा के बारे में एक आगे चलके मैं वीडियो आपको जरूर दूँगा जिसमें क्यूं होता है, कैसे होता है कारण क्या है, साइनव सिंटम्स क्या होते हैं, treatment कि strategy क्या होने चाहिए, precautions क्या होने चाहिए, diet क्या होने चाहिए, इसके बारे में हम जोड़ों बताएंगे, thank you very much, मैं डॉक्टर अत्रुकुमा सिंग, नेरा में हो,